ग्यान और तकनिकों से लैस आज की सदी में आखिर वो कौन सी प्यास है इससे लाखों लोग एक खास मौके पर यहां खीचे चले आते हैं और कपकपाती ठंड में लगाते हैं श्रद्धा की डुक्की कौन सी शक्ति के बल पर पून जमा देने वाली ठंड में भी अजारो सन्यासी प्रयासी नगन रहते हैं वो कौन सी पौरानी घटना है जो प्ती साल बाद एक खास मौके पर फिर से घटती है कुम्भ मेला को लेकर ऐसे कहीं सारे भी अनकही बातों को आज आप से शेर करेंगे अरतिय जोति शास्त्र के अनुसार कुम्भ का योग की प्रकार के होते हैं जैसे महा कुम्भ जो 144 वर्षों में या बारा पुर्ण कुम्भ के मेले के बाद आता है पुर्ण कुम्भ जो हर बारा साल बाद आयोजित किया जाता है जग कुम्भ जो हर छे साल बाद मनाया जाता है इसके अलावा भी माग कुम्भ नाम की एक कुम्भ और भी है माग कुम्भ मेला हिंदूों के लिए महत्व पूर्ण है क्योंकि उनका मानना है कि माग मेला की उत्पत्ती रम्हांड के निर्मान के रूप में हुई थी ये मेला प्याग राज के त्रिवेणी संगम के तट पर हर साल आयोजित किया जाता है ऐसी मान्यता है कि हर बारा साल में एक बार पुन कुम्भ का योग आता है क्यूνकि ये देवताव और राक्षसों के बीच लड़ाई के बारह दिन और बारह रातों का दर्शता है शास्त्रों के अनुसार स्वर्ग में एक दिन और एक रात को एक मानव जीवन के एक वर्ष के बराबर माना जाता है पुरे विश्व में कुम्भ मेला ही एक ऐसा त्योहार है जहां अक्सर 50-60 लाक शद्धालूओं की भीड नजर आती है सिर्फ यही नहीं ये हिंदु धर्म की एकता की महान भावना का एक रूप भी है सन 2013 में हुई महा कुम्भ का मेला जो 144 वर्षों के बाद हुआ था इसी मेले में 100 मिलियन शद्धालूओं का अनुमानित आंकडा तरच किया गया था इस त्योहार को पित्वी पर सबसे बड़ी सभा के रूप में देखा गया था इस बुक अफ वॉल रिकॉर्ड्स ने इस त्योहार को सर्वश्रेष्ट वंधित घटनाओं में से एक के रूप में मान्यता दी उम्भ मेला का ये त्योहार दो हजार वर्ष से भी अधिक पुराना है उम्भ मेला का पहला दस्तावेज विवरण चीन के यातरी युएन सियान द्वारा दर्च किया गया था जो सन 629 से 645 इस वी में आरत आया था उम्भ मेले में होने वाले व्यापारिक आय की मात्रा 12,000 करोर रुपे से भी ज्यादा है इस त्योहार का प्रमुख रीती है नदी के तटपर आर्मिक स्नान करना जैसे हरिद्वार में गंगा नासिक में गोदावरी जैन की शिपरा और प्रयाग राज में पिवेणी है इस मेले में इंदू धर्म के सभी संप्रदाय के अखाडों से आये हुए नागा साधू भाग लेते हैं और वे बिल्कुल नगन रहते हैं ये उनकी साधना का एक अंग भी है यूनिस्को ने कुम्भ मेला को भारत की सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता भी दी है कुम्भ मेला का दस्तावेजी करण किया था इसे सन 1982 में जारी किया गया